हाटी पुत्र के हलके में आज फिर लगे स्टी स्टेटस देने वाली भाजपा के खिलाफ नारे कॉंग्रेस समर्थित हाटी मांच ने दो सब्ता पहले शिलाईदो आज कफो टायम में किया प्रोटेस्ट नोटिफिकेशन के पांच वे माह भी सर्टिफिकेट इशूना करने के लिए हाटी समीति द्वरा सुखु सरकार की निंदा किये जाने का विरोध किया वर्ष 1967 की जा रही मांच सीरे चड़ने पर पहले ऐसी संक्रेटनों ने विरोध किया तो अब हाटी समीति से अलग होता दिख रहा है खश राजपूत व भाठ ब्राह्मन समुदाए के कॉंग्रेस समर्थित लोगों का धड़ा महाखुम्रियों में हुए डिसीजन के मताबिक लास असेम्बली लेक्शन में हाटी समीति ने किया था भाजपा का समर्थन हाटी समीति के सपोर्ट के बावजूद 155 वले गिरिपार के 104 के करीब पंचायत वले शिलाई वर रैणो का जी विधान सबा हलके में डूबी थी बीजेपी की लुटिया गिरिपार की साड़े पांच तशक पुरानी मांग सीरे चड़ाने के साथ सत शिलाई महस्डियम ओफिस, डियस्फी ओफिस, सिविल कोर्ट, सिविल हॉस्पिटल, एक्सियन ओफिस वा कॉलेज ददद आशील जैसे दर्जनो सांस्तान खुलूआने वाले बलदेब तो अमर नहीं निकाल पाई सीट नहन हलके से भाजबा प्रदेश अदेक्स की हार का एक मुख्य कारण हाटी शूपर गुजर वोट वैंग खिजकना भी मान रहे हैं सियासी जानकार जब केंदर सरकार से स्पस्टीकर्ण मांग रहे हैं और बिर्पिर फिजेपी के लिए काम करी बीटीम की तरह और माननी उज्जोग मंतरी जी जो यहां से हमारी मंतरी है अगर वो गलत होते मंतरी जी खुद कहते हैं कि हमें पिमी ले जाओ आटे विकास कल्यान मंच द्वारा जो है वो एक रेली का आयोजन किया गया इसमें केंदर सरकार से साब शब्दों में मांग किये गई है कि हिमाचल सरकार ने चार महीने से जो चिठी आपको सपष्टी करण के लिए भेजी है आप उसका सपष्टी करण क्यों नहीं दे रहे ह है भाजपा के परदेश सद्यक्स राजी बिंदल इस पर क्यों बात नहीं कर रहे है अब उसके बाद अभी पिछले कली हमारे तीन और साथी हाई कोट के अंदर गए और हाई कोट के फैसलें हाई कोट में फैसला दिया इनको तुरन जिलादीश जिला सिलमौर को आदेश द तो सरकार बहुत कुछ कर सकती है इस ग्राउंड में मिटिंग भी नहीं करने देंगे इस ग्राउंड में परमिशन लेंड पर देजिए अगर हम करना चाहें यह एक ही संदेश आप लोगों के लिए है कि मेरे अमने में तुम्हारा क्या काम है आप आरे लिए अगर कोई रोड़ा बना हुआ हमारा जिरे का मंति हर्षबर्दन तोहन बना हुआ है यह पिल्तो होकर रहेगा लेकिन आप ही तयार है इन हट्यों के संदेश खेलने के लिए आप ही तयार है क्योंकि हाटी के जो लोग है हाटी के पनेदिकारी है उन्होंने जो है भरतिय जनतापार्दी का चोला पहना हुआ है इसलिए वो हिमाचल प्रदेश के मुख्य मंत्री से मिलने की ना उनकी हिम्मत है ना वो जुरट समते है ने भरतिय जनतापार्टी और हाटी समीती से डरने वाला नहीं है इन्होंने एडी चोटी का जूर लगा लिया मेरे पिछली बार और आप सब की बदौलत और शिलाई के जो कॉंग्रस पार्टी के लोग है चाहे छोटा कारी करता है चाहे बड़ा कारी करता है आपकी बदौलत जो है मैं आज यहां पर खड़ा हो कि के मुझे हाटी समीती से और भारती जंता पार्टी से कोई सर्टिफिकेट लेने की जूर्प नहीं है मैं डंके के चोट पे बोलता हूं तुमने पहलो भी जोर लगाया और तुमारे में और धम होगा और धम खम राय जाएगा ना तुमारे पास 2027 को तो 2027 में भी दम खम लग में नहीं लिखा है तो यह तो एक ऐसा डवरता जिस पर हमें हमारा पहला माथा धंका दी यह कैसे हो सकता है वही यह लिखा है गदी आप नीचे पड़िए फिर नीचे गुजर लिखा होगा फिर लावला पंग्वाला की नौरा यह सम लिखा है यह छे जातियां हुई थी यह राष्टपती की ऐसी शी नोटिफिकेशन है जैसी नोटिफिकेशन यह है करीब तीन लाग की आबादी वाली गिरिपार शेदर के लोगों द्वरब वर्श उनिस सदा सट से की जा रही जण जात ये दर्जे की मांग को बेशक केंदर सरकार वा लास्टियर तक प्रदे समीदी ने बीजेपी को सपोर्ट किया मगर इसके बावजूद गिरिपार की 154 में से 104 के करीब पंचायतों वले शिलाई वर रैणुका जी विधान सबा हलके में बीजेपी की लूटिया डूप गई रैणुका में हलकी भाजपा की हार के कारण यहाँ पूर प्रतियाशी द्वारा बगावत किया जानव पार्टी का कमजोर कैड़राधी समझे जा रहा है मगर शिलाई से बीजेपी कैंडिडेटर है पूर्व विधायक बलदेव तो उमर पूर्व सीम के करीब होने के साथ सत हिमाचल भाजपा के परवक्ता भी रहे और सीम से नजदीकियों के च सीरे चड़ाने के साथ सत तो उमर को शिलाई में एसडियम ऑफिस डी एसपी ऑफिस सिविल कोट सिविल हॉस्पिडल विदुद विभाग के एक्सियन कॉलेजवत ऐसील जैसे कहीं संसान खोल लेगे लिए उस दोरान शेत्वासियों दोरा विकास पुरुष भी कहा जाता बल्देत ओमर दोरा पूरु प्रदेश सरकार के कारेकाल में कफोटा नामक जिस दूर दोरा स्थान पर एसडियम ऑफिस खुलवाया गया वहाँज हाटी मुद्दे पर पिये मोदी के नेधरित वली केंदर सरकार के खिलाप नारे बाजी हुई कांगरेस समर्थित हाटी कल्यान मंच द्वरा गत 15 दिसंबर को शिलाई के बाद आज हाटी महा खुम्रियों की तर्द पर दूसरा प्रोडेस्ट किया गया है लगी इस प्रदर्शन में आदो दियोग मंत्री हर्ष बर्दन पहुंचे और नाही दावे के मुताबिक भीड हाटी मंच के इस प्रदर्शन को संबोधित करते हुए कॉंगरेस कारे करता हूँ मंच के पदादिकारियों ने महा महीम राष्ट पदी की नोटिफिकेशन के पांच वे महा भी सर्टिफिकेट ईशू ना करने के लिए केंदर की भाजबा सरकार के खिलाब नारे बाजी की खोटा में हाटी मंच किरिपार के इने हिस्सों की वज़ाए ज्यादा सक्रिय नजर आ रहा है हाटी मुवमेंट को लेकर एक इंटरस्टिंग फैक्ट ये भी है कि 54 साल तक जहां किरिपार की सभी जातियों अतर समधाय के लोगों ने चंजाती दर्जे की मांग को लेकर किय जा रहे है आंदोलर में सही हो किया वहीं पिछले फितान सबा चुनाओं से कुछ माँ पहले एक्रोसी टी एक्ट निश्क्रिये होने जैसे मुद्धो पर गिरिपारानों सुझे जादी समीधिव भी मार्मी जैसे ऐसी संगटनों ने पैरलर मुमेंट छेड़ दिया इसके बदगत चार अगस्त को भारत सरकार्दवरा नोटिफिकेशन जारी किये जाने के बद कॉंग्रेस शिलाई मंडल के अध्यक्ष के नाधरित्म में जहां सीम से मिले ओभी सी भाडवरामन समुधाय के लोगों ने उन्हें बीना पूछे एस्टी लिस्ट में शामिल करने की बात कहीं महीं गिरिपार के अंतरगाता आती है मगर यहां भाजपा की जीत का मुखे कारण पूर्फ कैबनेट मंतरी गंगुराम मुसाफिर्दवरा कॉंग्रेस से बगावत कर चुनाओ लड़ना बताया जा रहा है गिरिपार के लवा सिर्मौर के जिला मुखेले नाहन से पहली बार भाजपा के राजपा विधायकों वाले बिदान सबाशेतरों की वजए शिलाई में कहीं कुना जादव संस्थान खोले गेजिस के चलते राजीब बिंदल्वा सुकराम चौधरी जैसे कद्दावर भाजपा नेताओं के हलके के लोग भी कहीं पार फूर सीम के करीबी के हारे हुए मित्र बलदेब तोमर के ग्रह शेतर में भारी विकास के चर्चे करते थे चर्चे इस बात के भी है कि इससे पहले धूमल सरकार के शासनकाल में शामराद भूमी लोटाए जाने का सब्चे जारा बैनिफिट भी गिरिपार के खश राजपूत व भाठ ब्रामन समुदाए को मिला मगर उस दोरान भी एस सी कम्यूनिटी के एक जुट होने तथा कॉंग्रेस की सियासी चालों के आगे भाजपा चारों खाने चीत हुई बल्देत उमर को हाटी मुद्दे का श्रेत दिये जाने की तरह धूमल सरकार के शासनकाल में शामलाद भूमी लोटाए जाने का ग्रेडिट उस दोरान भाजपा के पूर प्रदेश महामंत्री चंद विकास कल्यान मंच द्वारा जो है वो एक रेली का आयोजन किया गया इसमें केंदर सरकार से साब शब्दों में मांग किये गई है कि हिमाचल सरकार ने चार महीने से जो चिठी आपको सपष्टी करण के लिए भेजी है आप उसका सपष्टी करण क्यूं नहीं दे रहे है भाजपा के परदेश हद्यक्ष राजी बिंदल इस पर क्यूं बात नहीं कर रहे है यहां से जो भाजपा के चुनिंदा सांसद है सुरेशक शिभजी वो इस पर बात क्यूं नहीं कर रहे है इसलिए इस मंच के मांध्यम से हम आगरे करते हैं चाई वो तथा कथित केंद्रिया हाटी समीती है चाई ठेकेदार नेता है किर्पया आप जो यहां उल जलूल भाशन बाजी या उल जलूल ब्यान बाजी कर रहे है उससे बाज आए केंद्रिया हाटी समीती जो अपना प्रदेशन कर रही न जो काम इन्होंने बहुत अच्छा चार अगस से पहले किया था प्रयास किये थे बहुत अच्छे प्रयास किये थे सबने सराना की लेकिन अब क्या हो रहा है कि अब सिर्फ एक इन्होंने एक गाली गेंग त्यार कर द सब्सक्राइब आज जैसा कि यहां पे कफोटा में हमारे कफोटा शेत्र के जो हमारे युवा है उन्हों ने यहां पर जो है एक रैली निकाली एक हापे जो है हाटी के मुद्दे पे जो है एक सभा यहां पे की और इसमें जो में जो प्रमुक जो इनका जो कंसर्ण रहा है जिस पे जो है चर्चा हुई है कि हमाचल सरकार ने लगवग तीन महीने से उपर जो है समय हो चुका है जो केंदर सरकार ने हमारा 55 साल से जो लंबित मुद्दा था हाटी समुदाय को जंजाती देने का उसको जो है पूरा किया और उसकी जो है नौटिफिकेशन जो है चार अगस्त को जो है गजजट नौ तो गीरी पार्क शेतर के अंदर जो है इस तरह से जो है राजनिती का दार पे जो है हमारे जैसे यहां से जो मानविये उद्योग मंत्री है उनको टार्गेट करना उनको इसके लिए जबाब दे ठहराना जबकि उनके पास इसका मंत्राले भी नहीं है इसका मंत्राले जो है खर लільки ओर को आजा खा नपहिते हम पुदाने हम घ algumते हैं अर शजय है तक जार Dag